Hello students, Elite Studies Indore के इस पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। MPPSC 2019 परीक्षा को लेकर सभी के मन में एक ही सवाल है कि क्या MPPSC mains 2019 का जो एग्ज़ाम है वो सभी के लिए RE-EXAM होगा या फिर जो साक्षात्कार में शामिल हो रहे अभ्यर्थी हैं, कहने का तात्पर्य जो कि MPPSC 2019 में साक्षात्कार के लिए सेलेक्ट हुए थे, चयनित हुए थे, उन बच्चों के लिए कुछ बीच का रास्ता निकाला जाएगा। सारे पहलुओं की बात करेंगे, अंत तक पॉडकास्ट को जरूर सुनिएगा। आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप हमारे नंबर 96855 70712 पर व्हाट्सएप करिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई सोशल मीडिया के सभी प्लेटफॉर्म्स की लिंक्स को क्लिक करके उन्हें सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए। तो आपको बता दें कि MPPSC 2019 परीक्षा में जो माननीय उच्च न्यायालय का आदेश आया है, निर्णय आया है, उसके बाद बहुत सारी जो बातें हैं वो अभ्यर्थियों के मन में है और सबसे बड़ी बात यही है कि क्या RE-EXAM सभी के लिए होगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये हुआ क्या है, मामला क्या है। देखिए, आप सभी को पता है कि MPPSC 2019 की जो प्रारंभिक परीक्षा थी या जो पूरी परीक्षा थी उसमें जो नए नियम थे जो कि असंवैधानिक कहे गए हैं उनको लागू कर दिया गया था। इन नियमों को बाद में उच्च न्यायालय में चुनौती दी गई और इनको हाई कोर्ट ने, माननीय न्यायालय ने अल्ट्रा वायरस करार देते हुए, यानी कि अगेंस्ट अथॉरिटी ऑफ लॉ बताते हुए इनको परीक्षाओं का परिणाम पुनः तैयार करने के लिए कहा। अब लेकिन यहाँ पर एक बात गौर करने वाली है कि माननीय न्यायालय ने यहाँ पर MPPSC को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का तरीका नहीं बताया कि किस तरह से एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करवाया जाए, इसकी प्रक्रिया क्या होना चाहिए, क्योंकि इसमें जो बच्चे साक्षात्कार में शामिल होने वाले हैं उनके भी हित प्रभावित होंगे। और कहीं ना कहीं माननीय उच्च न्यायालय का जो निर्णय आया है उसमें कहा गया है कि ये नियम जो हैं अगेंस्ट अथॉरिटी ऑफ लॉ है, अल्ट्रा वायरस है, इस वजह से अब ये परिणाम दोबारा बनना चाहिए। तो थोड़ा सा हम बात करते हैं कि अगर ये परिणाम दोबारा बने तो क्या होगा। देखिए, 2018 का एग्ज़ाम याद कर लीजिए। अगर ये परिणाम दोबारा बनते हैं तो उसी तरह से बनेंगे जैसे कि 2018 प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट बना था। अब इसमें क्या होगा, OBC, SC, ST वर्ग के जो प्रतिभावान छात्र हैं, मेरिटोरियस स्टूडेंट्स, वो अनरिजर्व में जाएंगे और निश्चित रूप से अनरिजर्व के कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो बाहर होंगे। अब उनमें से कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे अनरिजर्व के जिन्होंने मेंस लिखा होगा और मेंस लिखने के बाद साक्षात्कार में भी पहुंचे होंगे, और कुछ जो है आपके कहना चाहिए कि अब इस इंतज़ार में होंगे कि उन्हें साक्षात्कार की प्रक्रिया से बाहर ना किया जाए, यानी कि RE-EXAM ना करवाया जाए। तो यहाँ पर दो ग्रुप्स हैं बच्चों के। एक जो वर्ग है वो ये मानता है कि चूँकि माननीय न्यायालय ने इन नियमों को ही गलत करार दे दिया है और इसी आधार पर परीक्षा को जो है निरस्त कर दिया है, फिर से परिणाम बनाने के लिए कहा है, तो अब प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम फिर से बनाया जाए और क्या किया जाए, फिर से मुख्य परीक्षा करवाई जाए उसी आधार पर और फिर साक्षात्कार में बच्चों को लिया जाए। और यहाँ पर साक्षात्कार वाले बच्चे चाहते हैं कि जो बच्चे रह गए थे उनका मुख्य परीक्षा का एग्ज़ाम जो है फिर से करवाया जाए और उनको साक्षात्कार में शामिल किया जाए। लेकिन ये राह जो है काफ़ी कठिन है। यहाँ मैं पुनः आपको कह दूँ कि देखिए, यहाँ पर मैं वही चीज़ आपको बता रहा हूँ, वही बातें बता रहा हूँ जो कि एक मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से और जो एडवोकेट्स से हमारी बातचीत हुई है, चर्चा हुई है, उसके आधार पर जो सही है। तो देखिए, अगर ऐसा किया जाता है कि कुछ बच्चों को जो कि बाहर हो गए थे उनको लेकर मुख्य परीक्षा करवा के फिर से साक्षात्कार में एक नई मेरिट लिस्ट बनाई जाती है, तो निश्चित रूप से आप सभी को पता है कि ये जो प्रक्रिया है वो काफ़ी जटिल हो जाएगी और फिर से परीक्षा को विवादित करेगी ही करेगी, क्योंकि प्रक्रिया को हमको 2018 के एग्ज़ाम से कंपेयर करना है जैसे कि पहले एग्ज़ाम्स होते थे। तो अगर ऐसा होता है तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं जो छात्र चाह रहे हैं कि री एग्ज़ाम हो वो इसको फिर से न्यायालय में चैलेंज करेंगे। हालांकि चैलेंज तो दोनों पक्ष से ही होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है और मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएगा, इस बात में भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर अगर जो एक बात है जो हम आ, सोच रहे हैं कि ये हल निकल सकता है, तो अगर उन बच्चों का एग्ज़ाम कराया जाए जो बाहर हो गए थे और उनकी मेरिट लिस्ट बना के फिर साक्षात्कार में जोड़ दिया जाए, तो ये संभव नहीं लग रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वो जो नियम थे वो सारे नियम गलत थे और उन्हीं नियमों के तहत परिणाम जारी किए गए थे। तो कहीं ना कहीं जब आपकी वो परीक्षा निरस्त कर दी गई है तो फिर उसके परिणाम जो हैं वो कैसे मान्य होंगे, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है, जो कि एडवोकेट्स ने भी कहा है कि यहाँ पर अगर परीक्षा निरस्त की, की गई है तो फिर उस परीक्षा के परिणाम जो हैं वो कैसे मान्य होंगे, क्योंकि वो गलत नियमों के आधार पर करवाई गई थी। लेकिन यहाँ पर मान लीजिए MPPSC कुछ बीच का रास्ता निकाले और जैसे कि आपने देखा था कि 2019 मुख्य परीक्षा में किस तरह से उन्होंने जो आरक्षण है उसको एडजस्ट करने के लिए कुछ मनगढ़ंत आंकड़े और चीज़ें बढ़ाकर उन्होंने उसको एडजस्ट किया था, तो ऐसे ही कुछ अगर 2019 के संबंध में कोई शुद्धि पत्र लाया जाए और सीट्स बढ़ाई जाएं और उसी रेशियो से जो है क्या किया जाए, मेंस एग्जामिनेशन करवा के फिर साक्षात्कार में जो बचे हुए बच्चे उनको शामिल किया जाए, तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं जो माननीय उच्च न्यायालय है वो उनके इस रिजल्ट से एग्री हो जाए। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट जाता है तो आपको पता ही है कि सर्वोच्च न्यायालय में जो है चीज़ें सबसे बड़ी अदालत है और आप सभी जानते हैं कि जो चीज़ें उच्च न्यायालय में आप सोचते हैं कि आप संतुष्ट नहीं हैं उनको लेकर, तो कहीं ना कहीं सर्वोच्च न्यायालय से ऐसा देखने में आया है कि बहुत सारे जो परिणाम हैं, निर्णय हैं, वो बदल जाते हैं। जैसे कि सागौन वन वाला प्रश्न ही देख लीजिए। अगर एक टीचर के नाते और एडवोकेट्स से जो बात हुई है, मान लीजिए ये जो अभी हमारा डबल बेंच में सुनवाई है, अगर ये उच्च न्यायालय में हम मान लीजिए एक परसेंट भी हार जाते हैं, नाइन्टी परसेंट हमें जीतने की पूरी आशा है, लेकिन मान लीजिए हमको जो है हमारी आशा के अनुरूप परिणाम नहीं मिलता है, तो ये गारंटेड है कि सुप्रीम कोर्ट में ये सागौन वाल, वन वाला प्रश्न हमारा जीता जिताया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि वहाँ पर चीज़ें थोड़ा सा जो हैं, आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाहता हूँ कि थोड़ा सा बहुत एक लेवल ऊपर आप जाके जब अपील करते हैं तो निश्चित रूप से क्या होता है कि आपके लिए न्याय की आशाएं जो होती हैं वो बढ़ जाती हैं। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगा कि देखिए, अभी एमपीपीएससी की तरफ से कुछ भी अपनी साइट पर नोटिफिकेशन नहीं डाला गया है। हो सकता है इस हफ्ते में एमपीपीएससी अपनी वेबसाइट पर जो है इसके संबंध में सूचना अपलोड करेगा और जैसे ही सूचना अपलोड होगी उसके बाद तुरंत ही आप देखिएगा, चाहे ये पक्ष हो चाहे वो पक्ष हो, दोनों के लिए ही ये बहुत ही बड़ा फैसला होने वाला है, क्योंकि दोनों ही पक्ष जो है से अपने कहना चाहिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय के रूप में देखेंगे। और दोनों ही पक्षों की तरफ से आपको तो पता है एज अ टीचर सभी से बात होती रहती है, तो न्यायालय से लेके सर्वोच्च न्यायालय से लेके हर तरह से तैयारी पूरी है उनकी, बस वो वेट कर रहे हैं कि एमपीपीएससी का जो डिसीजन है वो वेबसाइट पे अपलोड हो। जहाँ तक मेरा मानना है तो मुझे लगता है कि एमपीपीएससी जो है सभी का RE-EXAM करवाने वाला है। कारण यही है कि अगर वो फिर से इस परीक्षा को विवादित करता है तो कहीं ना कहीं जो है दिक्कत हो सकती है। लेकिन मैं फिर कह दूं कि ये मेरा अपना मानना है और मेरे एडवोकेट्स से जो चर्चा हुई है उसके हिसाब से मेरा कहना है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो मैं कह रहा हूँ वही होगा या वही होना चाहिए। मैंने तो सिर्फ इस आधार पर कहा है कि चूँकि वो जो नियम थे वो अल्ट्रा वायरस कर दिए हैं माननीय न्यायालय ने, तो अब उन नियमों के आधार पर जो परीक्षाएं करवाई गई हैं और जो परिणाम बने हैं वो कहीं ना कहीं आप सभी जानते हैं कि वो फेयर नहीं कहे जा सकते हैं। तो माननीय न्यायालय ने कहा है कि फिर से परिणाम तैयार किए जाएं तो प्री का रिज़ल्ट रिवाइज़ होगा। अब रिवाइज़ अगर होता है उतनी सीट्स पे तो निश्चित रूप से अनरिजर्व के कुछ बच्चे बाहर होंगे और बाहर हो जाएंगे तो फिर आप सभी समझते हैं कि ये पूरी प्रक्रिया जो है फिर से मेंस एग्जामिनेशन से लेके साक्षात्कार की पूरी उसी तरह से जो है क्या होगी, तैयार की जाएगी। और लेकिन अगर यहाँ पर कुछ सीट्स को बढ़ाकर कुछ इन्होंने अपने तरफ से कुछ कह सकते दिमाग लगाकर चीज़ों को आ, सेटल करने की कोशिश की तो ये भी संभव है। आगे जो भी जानकारी होगी वो आपको बताई जाएगी। आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप हमारे नंबर 968557071 2 पर हमें व्हाट्सएप करिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों को, मित्रों को, अपने भाई बहनों को बताइए हमारे Elite Studies Indore Prince sir की ऑनलाइन कक्षाएं, video lectures, notes, test series, MPPSC, Vyapam, bank, SSC, railway सभी के लिए बहुत ही रीज़नेबल कॉस्ट में अवेलेबल है। हमेशा मैं यही कह रहा हूँ कि अपने माँ बाप का, अपना मेहनत का पैसा कोचिंगों पर बर्बाद मत कीजिए, इसको बचा कर रखिए, क्योंकि अभी समय बेरोज़गारी और महंगाई का है, कोरोना का है, इसलिए लाखों रुपए कोचिंगों के नाम पर खर्च करने से अच्छा है कि आप एक जो अच्छे नोट्स हैं जो कि एग्ज़ाम में आपको हेल्प करेंगे, आपके काम आएंगे और वही क्वेश्चंस आपको मेरिट में ले जाएंगे, वो नोट्स खरीदें, घर में पढ़ाई करें और प्रिंस सर से स्ट्रेटजी पूछें कि एग्ज़ाम में सफल कैसे होते हैं। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। धन्यवाद।